नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वालों के लिए। तो दोस्तों, हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिले और इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। कन्या राशि वाले रोज सुबह करें यह तीन काम, कभी नहीं होगी पैसे की कमी और करोड़पति बन जाओगे। आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं कन्या राशि वाले, आप कमाई के लिए दिन रात बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी आपको आपके घर पे धन की बरकत नहीं हो पा रही है, या आप जिस काम को करने के लिए सोच रहे हैं वह पूरा नहीं हो पा रहा, तो आप घर में यह तीन उपाय कीजिए तो आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है कन्या राशि वालों। लेकिन अगर घर में पैसे की कमी रहती है या आपकी काम में तरक्की नहीं हो पा रही, कामयाबी नहीं मिल पा रही, सफलताएं नहीं मिल पा रही, तो इससे परेशान होने की कोई बात नहीं है। जीवन में बहुत ऐसे सारे उपाय हैं, बहुत ऐसे सारे चीज़ें हैं जिन्हें आपको करने से धन में बरकत होती है और कामयाबी मिलती है। ज्योतिष की माने तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कन्या राशि वाले लोगों के लिए आज हम आपको कुछ ऐसे जानकारी दे रहे हैं जिसके बारे में या जिसके करने से आपके जीवन के सारे क्लेश, दुख, दर्द, परेशानियां दूर हो जाएंगी और इस उपाय से आपको कभी भी धन की कमी नहीं रहने वाली है। पैसों की किल्लत से आप बाहर निकलेंगे और आप जल्द करोड़पति बन जाएंगे, धन से मालामाल हो जाएंगे। कन्या राशि वालों, घर में हमेशा आप तांबे का लोटा जरूर रखते हैं, तो तांबे के लोटे में आप पानी रखिए और घर के उत्तर पूर्व की दिशा में रखे तांबे में एक रुपए या आप पाँच रुपए का, यानी कि एक रुपए या पाँच रुपए के कम से कम पाँच सिक्के डाल दें। लोटे के ऊपर लाल कपड़ा बांधें और उस लोटे के पानी जब खत्म हो जाए तो फिर से भर के रख दीजिए। इसके बाद आपको पैसे की कमी कभी नहीं देखने को मिलेगी। लेकिन ये पूजा स्थान पर रखना है दोस्तों। पैसे की कमी आपको इस सम, जो समस्याएं चली आ रही थी अब ये समस्याएं कम होती नजर आएंगी, या फिर कह सकते हैं कि आपको इन समस्याओं से निजात मिलने वाली है। कन्या राशि वालों, गुरुवार के दिन केले के पौधे के हिस्से को, यानी किसी भी पौधा जो होता है केले का, उसको आप निकाल के किसी हिस्से को और किसी मंदिर पे लगाएं। मंदिर पे लगाने से ये आपके लिए धन की कमी कभी नहीं होगी और जो आपके घर में परेशानियां रहती हैं वो परेशानियां चली जाएंगी और आपका भाग्य खिल जाएगा। दोस्तों, सात पीले पुष्प और पांच लाल फूल, यानी लाल फूल और सात पीले पुष्प आप एक पीले कपड़े पे बांध के अपने तिजोरी में रख दें। इससे माता लक्ष्मी की सदियों तक आपके ऊपर कृपा बनी रहती है। कन्या राशि वालों, और आपके धन की कमी आपके घर में कभी नहीं होती है। आपका पॉकेट हमेशा धन से भरा रहता है।
साथ ही साथ एक लौंग और दो सुपारी एक लाल कपड़े पे बांध करके और आप अपने तिजोरी पे रख दीजिए, जहां आप अपना तिजोरी रखते हैं, रुपए पैसा रखते हैं, और इन दोनों को रखने से भी बहुत लाभ होगा। साथ ही साथ हनुमान जी को आप लाल सिंदूर मंगलवार के दिन चढ़ाएं तो सदियों तक हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। दोस्तों, कन्या राशि वालों, अगर आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर तो करिए ही, साथ ही साथ हमारे चैनल से जुड़ने के लिए अभी आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।